नरमा कपास की कीमतों में बीते सप्ताह से तेजी का सिलसिला देखने को मिल रहा है। राजस्थान की कृषि उपज मंडियों में नरमे का भाव छियासी सौ से अठासी रुपये प्रति क्विंटल, जबकि हरियाणा की आदमपुर, सिरसा, ऐलनाबाद और फतेहाबाद की मंडियों में नरमे का भाव आठ हजार से चौरासी सौ रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिल रहा है। हरियाणा, पंजाब और राजस्थान में इस साल नरमा कपास का उत्पादन काफ़ी कमज़ोर बताया गया है, इसीलिए इन राज्यों में कुल आवक दस हजार गांठें प्रतिदिन के स्तर पर आ गई हैं। अब इसमें आगे बढ़ने की संभावना कम है, इसीलिए उम्मीद की जा रही है कि इन मंडियों में आगामी पंद्रह दिनों में नरमा कपास के भाव में कुछ और सुधार आ सकता है। वहीं आपको बता दें कि हफ्ते के पहले कारोबारी दिन देश भर में लगभग बयासी हजार गांठों की आवक हुई, जिसमें गुजरात में जो अभी तक पैंतालीस हजार गांठें प्रतिदिन की आवक पर कार्य कारोबार करता दिखाई दे रहा है। वहीं स्तर तीस हजार गांठों तक सिमटता हुआ दिखाई दिया है। महाराष्ट्र की अठारह हजार गांठें दैनिक आवक को छोड़ दें तो अन्य राज्यों में दैनिक आवक छह से सात हजार गांठों के ऊपर नहीं है। उधर गुजरात में आवक घटने के बावजूद भाव में बड़ा सुधार नहीं आया है। वहां 20 किलो का भाव 1500 से 1720 रुपए तक बोला जा रहा है। मध्य प्रदेश में कच्चे कपास का भाव तिहत्तर सौ रुपये से लेकर तिरासी सौ रुपये के बीच बना हुआ है, जबकि महाराष्ट्र में हल्के सुधार के साथ भाव अठहत्तर सौ से छियासी तक छियासी सौ तक जा पहुंचा है। वहीं रुई के दामों में कोई बड़ा सुधार नहीं हुआ है, क्योंकि मांग अभी कमजोर बनी हुई है, इसीलिए बाजार सुधरने में थोड़ा समय लग सकता है। लेकिन बाजार जानकार उम्मीद कर रहे हैं कि 15 जनवरी के बाद नरमा कपास के भाव यहां से कुछ अच्छे सुधार की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। Bureau report, market times TV.